तो देखिए वादे का मुताबिक हम बात कर रहे हैं प्रस नमबर दो की तो देखिए प्रस नमबर दो में इन्होंने क्या कहा है निम्नांकित के मान बताईए फिर से हम बताते हैं प्रस निम्नांकित के मान बताईए तो देखिए प्रस नमबर दो में इन्होंने चार भाग द मान बताईए फिर से हम बताते हैं प्रस नियोंने क्या कहा निम्नांकित के मान बताईए तो देखे प्रस नमर दो में इन्होंने चार भाग दिया है हम बारी बारी से सौल्प करेंगे तो सबसे पहले वाले भाग में देख लिजे इन्होंने क्या कहा है यानि क्या दिया हुआ है 56 का बर्ग इनों दे रखा है तो आपको करना क्या है यानि बर्ग है दो बार है यहां पर रफली हम बतायते हैं यहां पर देख लिजिए 56 गुणे 56 आप लोग लिख लिजिए गाने गुणा करना आता हुआ तो समझे यह अपने एंसर इसका निकाल जब आप 56 से जब आप गुणा करोगे तो हमें कितना मिलेगा 3136 मिलेगा आप लोग गुणा करके देख लिजिए गा यानि 56 का जो बर्ग होगा यहां पर लिख लिजिए गा पहले बारे भाग में आपको लिखना है 3136 ठीक है यह हम आपको प्रेट कर यहां पर भी बता रहे हैं और दूसरे बाग में इनों दिया है 65 का बर्ग यहां पर हम बता भी देते हैं 65 65 होगा और जब 65 से 65 में जब आप गुणा करोगे तो हमें कितना मिलेगा 4,225 मिलेगा यह रफली है हम समझाने के लिए आपको बता रहे हैं यानि 65 का जो बर्ग होगा यहां पर 25 आप लोग लोग गुणा करके देख लिएगा और तीसरी वाले भाग में दिया है 82 का बर्ग है तहाँ पर देख लिजीगा तो 82 गुणे 82 आप लोग गुणा करके देख लिए तो हमें मिलेगा 6724 मिलेगा यहाप लिख लिजीएगा 6724 ठीक है अब हम बात करते हैं 75 गुणडे 75 यह रफली है ठीक है तब 75 से 75 में जब आप गुणा करोगे तो हमें कितना मिलेगा यहां पर 5625 मिलेगा आप लोग गुणा करके देख लिजीएगा तो यानि 75 का जो बर्ग होगा 5625 ही होगा और यही हमारा कोश्चन अमदू का फाइनले एंसर भी होगा आप लोग लिख लिजीएगा तो देखे हम बात करने वाले हैं प्रस नमबर 3 की जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा जाकर आप देख सकते हैं यह कोश्चन हमारे सौल्प हो गया तैट हorama प्रसिप्सिंद डोगे खाइज प्रस दिखने लिछ